नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Aditi's cuisine में। मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त अदिति और आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूं गुजरात की traditional मोहन थाल की रेसिपी। वेल फेस्टिवल सीजन आ रहे हैं और आज से ठीक पंद्रह दिन बाद रक्षाबंधन है, जो कि इंडिया में भाई बहनों का त्यौहार माना जाता है। इसकी एक अलग ही इंपॉर्टेंस होती है उनकी लाइफ में। और मेरे एक्सपीरियंस के अनुसार हमारे भाई बहन वो होते हैं जो हमारे हर सुख हर दुख में हमेशा हमारे साथ रहते हैं। तो इस स्पेशल डे को और भी स्पेशल बनाने के लिए कुछ स्पेशल करना बनता है उनके लिए जिन्होंने हमेशा ही हमें बहुत ही ढेर सारा प्यार दिया है। तो आज से लेकर रक्षाबंधन तक मैं जितनी भी रेसिपी अपलोड करूँगी वो सारी मिठाइयों की होंगी, ताकि अगर आप अपने भाइयों और बहनों के लिए कुछ स्पेशल बनाना चाहते हैं तो आप मेरी रेसिपीज़ को देख के इसको बहुत ही आसानी से बना सकें। तो चलिए अब हम अपनी मोहन थाल की रेसिपी शुरू करते हैं। सब्सक्राइब करें Aditi's cuisine चैनल को इस चैनल के लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए। इस रेसिपी के लिए हमने दो बाउल नॉर्मल पैकेट वाला बेसन लिया है। जनरली जो ट्रेडिशनल मोहन थाल होता है वो दानेदार बेसन का बनता है, लेकिन दानेदार बेसन हर जगह आसानी से उपलब्ध नहीं रहता है, तो इसलिए हमने नॉर्मल वाला बेसन यूज़ किया है। और हम आपके आपको वीडियो में बताने वाले हैं कि आप इसको दानेदार कैसे बना सकते हैं। साथ ही साथ दो बाउल बेसन के साथ हम एक बाउल देसी घी लेंगे, आठ से नौ हरी इलायची लेंगे, केसर लेंगे और हमने आधा लीटर दूध को जलाकर घर पे ही सेमी सॉलिड Mava तैयार किया है, जो कि बहुत ज़्यादा गीला नहीं है और बहुत ज़्यादा सूखा भी नहीं है। अब हम सबसे पहले एक बाउल लेंगे, उसमें हम सात से आठ टेबलस्पून गर्म पानी ऐड करेंगे और अब हम उस गर्म पानी में केसर ऐड करेंगे। हम यहाँ पे दो चुटकी केसर ऐड कर रहे हैं गर्म पानी में और अब हम इसको हल्का सा मिक्स करके एक साइड में रख देंगे। हम एक बड़े से बाउल में बेसन को ऐड कर लेंगे। अब हमने जो एक बाउल देसी घी लिया था उसमें से हम दो टेबलस्पून देसी घी को ल्यूक वार्म कर लेंगे, जिसको हम कोसा गर्म भी कह सकते हैं। घी को हमने मेल्ट कर लिया है, हम इसको बेसन में ऐड कर देंगे। साथ ही साथ हमने दो टेबलस्पून ल्यूक वार्म मिल्क भी ऐड किया है। अब इसको हमें बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करना है। स्पैचुला से ये अच्छी तरीके से नहीं मिक्स हो रहा है तो अब मैं हाथ का इस्तेमाल करूँगी। अब मैं हाथों की सहायता से घी और दूध को बेसन में अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी। ये स्टेप करना बहुत ही ज़रूरी है बेसन को दानेदार बनाने के लिए। इससे अगर आपके पास दानेदार बेसन नहीं भी है तो आप बिल्कुल ही ट्रेडिशनल मोहन थाल बना सकते हैं।
इस स्टेप में आपको दो से तीन मिनट का समय लगेगा, लेकिन ये स्टेप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बिल्कुल ही दानेदार मोहन थाल बनाने के लिए। तो आप इस स्टेप को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो हमने अच्छी तरीके से घी और दूध को बेसन में मिक्स कर लिया है। अब हम सारे बेसन को इकट्ठा कर लेंगे और इस तरीके से हाथों की मदद से दबाकर इसको 10 मिनट के लिए साइड में रेस्ट दे देंगे। चलिए अब हम 10 मिनट बाद मिलते हैं। 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम एक मोटे छेद वाली छन्नी लेंगे और उसमें हम बेसन को छान लेंगे। जितने भी बेसन आसानी से छन जाए, आप इस तरीके से छान लीजिए उनको। और जो बेसन ना छने, जिनकी गुठलियाँ बन गई हैं, आप उनको इस तरीके से छानने की कोशिश करिए। इससे क्या होगा कि जो गुठलियाँ वाली बेसन है, आप इस तरीके से अगर उसको छानेंगे तो वो दानेदार फॉर्म में प्लेट में आ जाएँगी। तो जितना भी मैक्सिमम हो, आप इस तरीके से उसको छानिए। इतनी बच गई हैं तो हम इनको साइड में रखेंगे। इसी प्रकार हम सारे बेसन को छान लेंगे। टोटल हमारा इतना बेसन बच गया है जो नहीं छन रहा है तो इसको हम एक मिक्सर ग्राइंडर में दो से तीन सेकंड के लिए ग्राइंड कर लेंगे और इस छने हुए बेसन में ऐड कर देंगे। हमने बचे हुए बेसन को दो से तीन सेकंड के लिए मिक्सर ग्राइंडर में ग्राइंड कर लिया है और अब हम इसको छने हुए बेसन में ऐड कर देंगे। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, उसको लो फ्लेम पे रखेंगे, कढ़ाई को हीट होने देंगे और अब हम इसमें देसी घी को ऐड करेंगे। हमें सारा का सारा देसी घी नहीं ऐड करना है, हमें थोड़ा सा देसी घी बचा लेना है, लगभग तीन से चार टेबलस्पून। अब हम घी को मेल्ट होने देंगे। घी हमारा मेल्ट हो चुका है। अब हमने जो बेसन छान कर रखा था उसको हम घी में ऐड कर लेंगे। इनको हमें अच्छी तरीके से मिक्स करना है। आप इस टाइम पे गैस की फ्लेम बिल्कुल ही लो रखिएगा, नहीं तो बेसन जल जाएगा।
हमने बेसन को घी में अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हमने जो शुरुआत में तीन से चार टेबलस्पून देसी घी बचा कर रखा था, हम उसको भी ऐड कर देंगे। आप जब भी बेसन की कोई भी मिठाई बनाइए, आप दो शिफ्ट में ही घी को ऐड करिए, क्योंकि पहले शिफ्ट में आप जितना भी देसी घी ऐड करेंगे, बेसन वो सारा घी एब्जॉर्ब कर लेगा और ड्राई हो जाएगा। और हमें बेसन की अच्छी तरीके से भुनाई करने के लिए बेसन को थोड़ा सा वेट करना ज़रूरी है, तो इसलिए हम हमेशा ही दो शिफ्ट में घी को ऐड करेंगे। इस टाइम पे आप गैस की फ्लेम मीडियम टू लो कर लीजिए और इसको लगातार चलाते रहिए। हमें बेसन को भूनते हुए लगभग एक मिनट हो चुके हैं और अब आप देख सकते हैं कि इसका कलर थोड़ा हल्का हो गया है और ये पहले के मुकाबले थोड़ा गीला भी हो गया है। जैसे जैसे बेसन भुनता जाएगा, इसका कलर और हल्का होता जाएगा और ये और गीला भी होता जाएगा। बेसन को हमें तब तक भुनना है जब तक इसमें से भुनी हुई मीठी मीठी स्मेल ना आने लगे। अब हमने जो आठ से नौ इलायची ली थी उसका हमने पाउडर बना लिया है, हम उसको भी ऐड कर देंगे बेसन में। हमारा बेसन लगभग भुन चुका है। इन केस अगर आपको बेसन की स्मेल से ना पता चल पाए कि बेसन आपका भुना है कि नहीं, तो आप बीच-बीच में बेसन को टेस्ट करते रहिए, इससे आपको बिल्कुल ही पता चल पाएगा कि आपका बेसन भुन चुका है कि नहीं। बेसन हमारा भुन चुका है। गैस की फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब हमने जो घर पे Mava तैयार करके रखा हुआ है उसको हम बेसन में ऐड कर देंगे। क्योंकि बेसन हमारा ऑलरेडी काफ़ी गर्म है, तो इसलिए Mava को बेसन में मिक्स करने के लिए हमें गैस की फ्लेम ऑन रखने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये इसी प्रकार बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा। और अब आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे ही हम Mava को बेसन में मिक्स करते जा रहे हैं, उसी प्रकार Mava के गीलेपन की वजह से बेसन का मांस बढ़ता जा रहा है। Mava को हमने बेसन में अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हम एक दूसरा पैन लेंगे जिसमें हम शीरा बनाएंगे। तो एक स्टैंडर्ड मीठापन के लिए हमने दो बाउल बेसन के अनुसार एक बाउल Sugar लिया है। आप अपने स्वाद अनुसार Sugar का अमाउंट ज़्यादा या कम ले सकते हैं। अब हम उसी बाउल से तीन चौथाई बाउल पानी ऐड करेंगे और गैस की फ्लेम ऑन कर लेंगे। गैस की फ्लेम हम लो टू मीडियम रखेंगे और Sugar को मेल्ट होने देंगे। बीच-बीच में आप इस तरीके से चलाते रहिए। वेल, चीनी मेल्ट हो चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम हाई टू मीडियम कर लेंगे और अब हम इसमें केसर वाला पानी ऐड कर लेंगे। इनकेस अगर आपके पास केसर नहीं है तो आप मत ऐड करिएगा, आप इस रेसिपी को सिर्फ इलायची पाउडर डालकर बनाइएगा।
अब इसको हमें तब तक पकाना है जब तक ये एक तार की चाशनी ना बन जाए। हम इसको बर्फ़ी फॉर्म में बनाने वाले हैं, तो इसलिए हम एक तार की चाशनी बना रहे हैं। अगर आप मोहन थाल को बर्फ़ी के फॉर्म में ना बनाकर हलवे के फॉर्म में बनाना चाहते हैं तो आप सिर्फ आधे तार की ही चाशनी बनाइएगा। अब हम इसको चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं कि ये एक तार जैसा कुछ बन रहा है। ये एक तार की चाशनी बन चुकी है। अब हम गैस की फ्लेम तुरंत ऑफ कर देंगे। चाशनी को हम बेसन और मावे के मिक्सचर में ऐड कर देंगे। अगर आप अपने मोहन थाल को बिना फ्रिज के 10 से 15 दिन तक चलाना चाहते हैं तो आप क्या करिए, चाशनी को ऐड करने के तुरंत बाद आप गैस की फ्लेम ऑन कर लीजिए और मुश्किल से 10 से 15 सेकंड के लिए बस इसको, इस मिक्सचर को फ्लेम पर पका लीजिए। इससे जो आपकी मोहन थाल बनेगी वो बिना फ्रिज के 10 से 15 दिन तक आराम से बिना ख़राब हुए चल जाएगी। हमें सिर्फ 10 से 15 सेकंड इसको फ्लेम पर पकाना है। हमें इसको बहुत ज़्यादा लंबे समय के लिए नहीं पकाना है, नहीं तो बर्फ़ी बनने के बाद ये बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगी। हम ये स्टेप सिर्फ इसलिए कर रहे हैं ताकि मोहन थाल बिना ख़राब हुए ज़्यादा लंबे समय तक चल पाए। अब हमने एक बर्फ़ी बनाने वाला मोल्ड लिया है, इसको हम घी से ग्रीस कर रहे हैं। आप इसको सिंपली एक प्लेट में भी बना सकते हैं। मेरे पास अवेलेबल है तो इसलिए मैं आपको इसमें बनाकर दिखा रही हूँ। अब हम इस मोल्ड में इस मिक्सचर को ट्रांसफ़र कर लेंगे और स्पैचुला की सहायता से इसको सेट कर लेंगे हम। आप मोहन थाल की थिकनेस अपने पसंद अनुसार ज़्यादा या कम कर सकते हैं। मैं एक नॉर्मल थिकनेस का मोहन थाल बना रही हूँ। हमने इसको अच्छी तरीके से सेट कर लिया है। अब हमने कुछ आलमंड्स एंड पिस्ताचियोज को रफली चॉप करके रखा हुआ है। हम मोहन थाल के ऊपर इसको ऐड कर देंगे। आप अपने पसंद के ड्राई फ्रूट्स इसमें ऐड कर सकते हैं। अब हम इनको हल्का हल्का प्रेस कर लेंगे और अब हम इनको 10 से 15 मिनट तक सेट होने के लिए रूम टेम्परेचर पे रहने देंगे। इसके बाद हम इसकी कटिंग करेंगे। वेल, 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और अब ये कटिंग करने लायक सेट हो चुका है। अब हम इसकी कटिंग करेंगे। हमें सिर्फ इसको 10 से 15 मिनट ही रेस्ट देना है, क्योंकि अगर हमने इसको ज़्यादा समय के लिए रेस्ट दिया तो ये पूरी तरीके से सेट हो जाएगा और फिर हमें इसकी कटिंग करने में मुश्किल आएगी। हमने इसकी कटिंग कंप्लीट कर ली है और हमने इसको स्क्वायर शेप दिया है। आप अपने पसंद अनुसार इसको कोई भी शेप दे सकते हैं।
तो लीजिए, हमारे ट्रेडिशनल मोहन थाल खाने के लिए बिल्कुल तैयार है। आप इसको आने वाले फेस्टिवल्स में अपने घर पे बनाइए और अपनों के साथ एंजॉय करिए। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को हिट करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much for watching this video.